जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। तो जैसे आपका सेंटअप का एग्जाम class tenth का एथी आ गया है, मतलब routine आ गया है, ठीक है। तो इसमें आपको बताएंगे अगर यह एग्ज़ाम नहीं देंगे, अगर आप इस एग्ज़ाम छोड़ देंगे तो आपको मतलब फाइनल परीक्षा नहीं लिया जाएगा, ठीक है। तो कैसे कैसे क्या है कार्यक्रम उसको हम आगे देखने वाले हैं, तो वीडियो में अंतिम तक जरूर बने रहिएगा, नहीं तो आपका एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा, फाइनल परीक्षा नहीं लिया जाएगा। बताएंगे काहे नहीं लिया जाएगा। तो कह रहा है मैट्रिक वार्षिक परीक्षा दो हज़ार चौबीस के लिए संवैधानिक और प्रायोगिक विषयों की सेंटअप परीक्षा दिनांक तेईस ग्यारह दो हज़ार तेईस से सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार तेईस के बीच आयोजित किया गया, जिसका कार्यक्रम निर्मित है, ठीक है। मतलब कि कितना से लिया जाएगा, तेईस से लिया जाएगा और तेईस ग्यारह दो हज़ार तेईस से, ठीक है। सेंटअप एग्जाम मतलब आपका क्या होता है, तो जौन मतलब पहले लिया जाता है एग्जाम से उ, उसी के बारे में है, ठीक है। तो प्रथम पाली में दो पाली में होगा एग्जाम, चार दिन होगा। तो पहले का एग्जाम आपका तेईस तारीख से स्टार्ट हो रहा है, सितंबर तेईस से, और ख़त्म कितना का हो रहा है, सत्ताईस तारीख को। तो पहल का दिन है आपका मातृभाषा यानी हिंदी उर्दू हिंदी उर्दू बांग्ला ये सब जो आप लिए होंगे वह होगा, ठीक है। और कितना बजे से होगा, तो साढ़े नौ से लेकर बारह पैंतालीस से। और द्वितीय पाली में होगा आपका, इसमें जैसे आपका एग्जाम हो रहा था तो इसमें तीस गो ऑब्जेक्टिव था, लेकिन इसमें कितना रहेगा, तो इसमें आपका सौ गो ऑब्जेक्टिव रहेगा। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, फाइनल परीक्षा में भी आपको सौ गो रहेगा और इस सेंटअप में भी सौ गो रहेगा, जिसमें से आपको पचास गो बनाना है। द्वितीय में क्या रहेगा, तो संस्कृत रहेगा, ठीक है, संस्कृत रहेगा, हिंदी रहेगा, ठीक है, संस्कृत रहेगा, हिंदी रहेगा, जो लिए होंगे वो। उसके बाद आता है चौबीस तारीख को, तो चौबीस तारीख को आपका विज्ञान है, ठीक है, वो भी साढ़े नौ से ले होके चलेगा। उसके बाद द्वितीय पाली में सामाजिक विज्ञान है, इसमें कितना रहेगा, तो अस्सी को रहेगा, चालीस को बनाना होगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं पच्चीस तारीख को, तो पच्चीस तारीख को आपका गणित रहेगा, गणित रहेगा। उसके बाद सेकंड पाली में अंग्रेजी रहेगा यानी इंग्लिश रहेगा, ठीक है। उसके बाद सत्ताईस तारीख को, तो सत्ताईस तारीख के ऐच्छिक विषय मतलब जो आप ऐच्छिक लिए होंगे और ऐच्छिक विषय मतलब आपका देखा जाए तो पच्चीस पच्चीस तारीख को ही आपका समाप्त हो जाएगा, ठीक है। पच्चीस तारीख से ही आपका जो लिया होंगे पाँच गो सब्जेक्ट होता है, वो हिंदी होता है, वो इंग्लिश होता है, एगो संस्कृत होता है और एगो मैथ होता है, एगो एस एस टी होता है। तो पाँच गो सब्जेक्ट आपका पच्चीस तारीख को समाप्त हो जाएगा, यानी तीन दिन में ही समाप्त हो जाएगा। उसके बाद देखिए नोट में लिखा गया है, मतलब यही गौर करने वाला बात है, यदि कोई विद्यार्थी सेंटअप परीक्षा में शामिल नहीं होते हैं अथवा अनुत्तीर्ण हो जाएंगे, मतलब शामिल नहीं होंगे तो आपको फेल कर दिया जाएगा, तो वह ऐसे विद्यार्थी वार्षिक परीक्षा में शामिल नहीं होने से वंचित हो जाएगा। जैसे हम आपको ऊपर ही बताए हैं कि अगर इसमें शामिल नहीं होते हैं, अगर आप शामिल नहीं होते हैं या परीक्षा में परीक्षा नहीं देते हैं तो आपको फेल कर दिया जाएगा। ध्यान दें, पूर्ववर्ती कंपार्टमेंट एक विषय अंग्रेजी एवं समुचित कोटि के विद्यार्थियों को सेंटअप परीक्षा में शामिल नहीं होना होना होता है, ठीक है। मतलब कि ऐच्छिक विषय कम कंपार्टमेंट मतलब आपका कौन विषय में इसके पहले वाले में आपका लग गया होता क्रॉस उरस, तो उसमें आप शामिल नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए क्या बाय। और भी तो अगर इसका मॉडल पेपर चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।